So good morning everyone and welcome back to another video guys. तो ये वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ gaming laptops के बारे में और अभी मैं आया हूँ Infinity Gadgets में। तो देखते हैं कि अभी gaming laptops का क्या प्राइसेस चालू है। मैं सारे लैपटॉप्स कवर करने वाला हूँ ये वीडियो में। A to Z models हम लोग देखने वाले ये वीडियो में कि क्या प्राइसेस चालू है। तो चलो अभी देखते हैं कि क्या प्राइसेस चालू है gaming laptops के। ओके, तो अमन भाई, firstly congratulations for your new shop Infinity Gadgets.
Thank you so much.
और Infinity Gadgets mainly अभी आता किधर है lamington road में?
सबसे पहले thank you so much Omkar भाई।
okay
Infinity Gadget से आपका आता है, आप lamington road में जैसे ही एंटर करोगे, police station, Lamington road police station just opposite में, जस्ट मिडिल गेट के अपोजिट में Infinity Gadgets से हमारा लोकेटेड है। गूगल मैप का आप दे देना, आप लोकेशन आप डाल दोगे तो वो ईजी होगा लोगों के लिए आने में।
जी ज़रूर जी। तो गाइस मैंने गूगल मैप का लोकेशन मेरे डिस्क्रिप्शन में दे दिया। तो अमन भाई, आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले कि लैपटॉप्स का अभी क्या प्राइस चालू है लैमिंगटन में। तो हम लोग मेनली ये वीडियो में gaming laptops कवर कर रहे हैं, पर स्टार्टिंग में हम लोग ज़रा बेसिक लैपटॉप्स देखते हैं कि बेसिक लैपटॉप्स का क्या रेंज चालू है।
स्टार्टिंग अगर बेसिक्स लैपटॉप से अगर हम लोग करते हैं तो एज इन अगर आपको घर पे यूज़ करना है या नॉर्मल ऑफिशियल आपका यूज़ पर्पज़ है तो उस हिसाब से अगर आप जाओगे तो आपको HP में लैपटॉप्स हैं। जैसे आपको मैं दिखा दूं, हम लोग पास रेडी बॉक्स पैक लैपटॉप्स पड़े हुए हैं। HP में i3 laptops भी हैं, HP में Ryzen laptops भी हैं और Intel ने अभी अपना i3 का 11 जनरेशन का प्रोसेसर के साथ लैपटॉप लॉन्च किया, वो भी लैपटॉप हम लोग पास रेडी स्टॉक में पड़ा हुआ है। तो सबसे पहले जो भी हम लोग बात करेंगे वो HP के Intel Core i3 laptop के बारे में बात करेंगे, जिसका डमी भी मेरे पास पड़ा हुआ है डिस्प्ले में। ये देखिए, सिल्वर कलर का आपका लैपटॉप है, Intel का Core i3 series का। It comes along with 4 GB RAM and 1 terabyte hard drive, MS Office included आता है इसके साथ और Windows 10 आपको ओरिजिनल लाइफ टाइम जेन्युइन मिलेगा। अगर इसकी कॉस्टिंग की हम लोग बात करें, ये आपको ready box pack all inclusive आपको 34,500 रुपीज़ में आपको अवेलेबल हो जाएगा। तो अभी जो हमारा ये सेकंड लैपटॉप है वो भी HP का ही लैपटॉप है, जो कि ये बॉक्स पैक रेडी पड़ा हुआ है हम लोगों के पास। ये HP का Ryzen series का लैपटॉप आता है, Ryzen 3300 series, Ryzen third series का 3300 प्रोसेसर इसमें रहता है। It also comes along with 4 GB RAM, 1 terabyte hard drive और Windows 10 original आता है इसमें। इसकी अगर प्राइसिंग की बात करें तो इसकी प्राइसिंग 32,500 विथ ऑल इंक्लूसिव के साथ आपको रेडी मिल जाएगा बॉक्स पैक। अभी जो थर्ड लैपटॉप है बेसिक यूज के लिए, एंट्री लेवल घर पे यूज के लिए, वो मतलब मैं आपको बोल दूं मेरा फेवरेट लैपटॉप है, क्योंकि Asus ने नया लॉन्च किया है Asus की ये देखिए आप बॉक्स पैक आपको लैपटॉप ये सीरीज आपको मिलेगा और ये इंटेल की तरफ से नया 11 जनरेशन के प्रोसेसर के साथ आया हुआ है। It also comes along with 4 GB RAM and but there is a suspense. अब इसमें आपको हार्ड ड्राइव ना मिलके आपको SSD मिलती है 256 GB। It's i3 11 generation, 4 GB RAM and 256 GB SSD के साथ ही आएगा आपको। एंड अगर इसकी मैं प्राइसिंग की बात करूँ तो ये आपको मिल जाएगा 33,000 रुपीज़ में, बॉक्स पैक ऑल इंक्लूसिव। अगर लुक्स की मैं बात करूँ, आप लुक्स भी मेरे पास एक डमी पीस पड़ा हुआ है, आप देख सकते हो। चिकलेट्स कीबोर्ड आता है, एकदम स्लिकी पीस आता है, लाइट वेट है और कलर भी इसका देखेंगे मैट कलर में बहुत ही प्यारा लुक्स है।
तो अमन भाई ये हो गए जो अभी हम लोग ने पहले देखे, वो तो नॉर्मल बेसिक लैपटॉप्स थे, नॉर्मल ऑफिस वर्क के लिए यूज़ करने के लिए। तो अभी हम लोग गेमिंग लैपटॉप्स पे आते हैं। आपका स्पेशलिटी गेमिंग लैपटॉप्स में ही है पूरा totally.
Obviously laptop and desktops.
Okay, तो अभी देखते हैं कि गेमिंग लैपटॉप्स में आपके पास क्या क्या वेरिएंट्स है।
तो गेमिंग लैपटॉप में तो वेरिएंट्स तो बहुत सारे हैं। स्टार्ट करते हैं 9 जनरेशन से जो गेमिंग लैपटॉप्स आते हैं।
ओके
सबसे पहले जो 9 जनरेशन में आते हैं वो लेनोवो का लैपटॉप है। अच्छा लैपटॉप है, बजट लैपटॉप है। तो ये जो मैं आपको इसकी स्पेसिफिकेशंस पहले बता देता हूँ। लेनोवो का ये आता है Intel Core i5 9 generation आता है ये laptop and it's comes along with 1 TB hard drive and the graphic card is 1050 4 GB graphic card. Like अगर आपको मैं इसका लुक्स दिखा दूँ, मेरे पास डमी पीस भी पड़ा हुआ है इसका, ये देख सकते हो आप, लेनोवो का ये लुक्स है, बहुत ही क्लासी सा लुक है, आपको मतलब लाइक अच्छा लगेगा, लाइक आप कैरी करोगे तो बहुत अच्छा है। Sky blue and black colour में अच्छा लुक्स है ये। तो अगर इसकी मैं प्राइसिंग की अगर मैं बात करूं तो बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं है ये।
ओके
<laughs> तो 46,500 ऑल इंक्लूसिव आपको ये लैपटॉप अवेलेबल हो जाएगा बॉक्स पैक। हम लोगों के पास बहुत सारे डमी पीसेज हैं इसलिए मैं आपको शो कर दे रहा हूँ, बट आपको जो लैपटॉप मिलेगा वो प्रॉपर सील्ड बॉक्स पैक मिलेगा and we will open it in front of you.
Okay, तो मतलब हम लोग बोल सकते हैं ये जो लैपटॉप है किसी को अगर 50K के नीचे से गेमिंग चालू करना रहेगा तो ये बेस्ट है।
तो ऐसा है। यस, ये बेस्ट लैपटॉप है।
ओके
तो पहला तो ये लेनोवो हो गया। अब सेकंड लैपटॉप हम लोग आते हैं थोड़ा उससे ऊपर में, तो वो आता है MSI।
ओके
MSI का मैं पहले आपको स्पेसिफिकेशन एंड दिखा देता हूँ। ये MSI का लैपटॉप आता है, बॉक्स पैक आता है, जिसकी कॉन्फ़िगरेशन मैं आपको बता देता हूँ। ये आता है Intel Core i5 9 generation ये लैपटॉप रहता है और ग्राफिक कार्ड इसमें 1650 Ti 4 GB का रहता है, डेडिकेटेड ग्राफिक कार्ड। एंड इसमें 1 TB की हार्ड ड्राइव आती है and it comes along with 8 GB RAM। So अच्छा लैपटॉप है गेमिंग के लिए। अगर मैं आपको इसका लुक्स दिखाऊं तो लुक्स भी काफ़ी अच्छा है ये। आप MSI का ये देख सकते हो, विथ रेड बैकलाइट के साथ आता है ये, बहुत ही प्यारा लुक्स है। अगर यहाँ पे मैं इसकी प्राइसिंग की बात करूँ तो ये आपको लैपटॉप मिल जाएगा 55,500 all inclusive with 1650 graphic card.
Okay, मतलब बहुत ही अच्छा प्राइस है इसका।
Yes, obviously.
तो दो लैपटॉप हो गए एंट्री लेवल गेमिंग। और जो अभी थर्ड लैपटॉप मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो एक मतलब बोल सकते हैं एक एडवांस या प्रो गेमर तो नहीं, बट हाँ एक मिड रेंज वाला जो गेमर होता है वो लैपटॉप ये यूज़ करता है। ये आसूस का ROG series का लैपटॉप आता है, इंटेल का कोर i9 laptop है अभी जो मेरे पास डिस्प्ले में है। और इसकी जो ग्राफिक कार्ड है ये 1660 ग्राफिक कार्ड है इसका। इसमें i5 variant में भी आपको मिलेंगे। आपको अगर मैं RGB इसकी दिखा दूँ, अगर चार्ज हो लैपटॉप, अगर चार्ज है लैपटॉप चार्ज है ये, और इसकी RGB आप देख सकते हो मल्टी कलर में आपको दिखेगा, पूरा कीबोर्ड बैकलाइट इसमें रहता है। तो ये भी 8 GB RAM के साथ आता है, 256 GB SSD के साथ आता है, 1 टेराबाइट हार्ड ड्राइव के साथ आता है। और अगर मैं इसकी प्राइसिंग की बात करूं तो इसकी प्राइसिंग 61,500 ऑल इंक्लूसिव रहती है, बॉक्स पैक मिल जाएगा आपको।
ओके, तो अमन भाई ये हो गया जो 9 जेन 8 जेन के हम लोग बोल सकते हैं लैपटॉप पर। अभी जो ज़माना है वो 10 जेन 11 जेन का ज़माना है, तो इसमें भी अगर हम लोग को 10 जेन 11 जेन का प्राइस क्या रहेगा इसमें?
ऑब्वियसली 10 जनरेशन भी आपको अवेलेबल हो जाएगा इन सारे मॉडल में। सीरीज चेंज होती है, थोड़ा लुक्स भी चेंज होगा, 10 जनरेशन भी अवेलेबल हो जाएगा। अभी जो मैं आपको ये लैपटॉप तीनों दिखाया हूँ, डिफरेंस आता है हार्डली सेम कंपनी में, बस थोड़ा सा सीरीज चेंज होता है, 5,000 to 8,000 rupees के बीच में डिफरेंस आता है, डिपेंड अपॉन your model.
Okay
आपको 10 जनरेशन में भी अवेलेबल हो जाएगा। तो अभी आते हैं नेक्स्ट वेरिएंट के ऊपर। तो नेक्स्ट वेरिएंट जो है वो हम लोग का 10 जनरेशन से स्टार्ट होता है। अभी 10 जनरेशन 11 जनरेशन में आपको लाइन से मैं अभी आपको एक्सप्लेन करूंगा पूरा। तो सबसे पहले जो अभी हम लोग देखने जा रहे हैं ना, वो देखने जा रहे हैं एक और gaming laptop जो कि है Asus का टफ सीरीज का लैपटॉप है ये। इसका प्रोसेसर है Intel Core i5 10th generation का प्रोसेसर आता है। It comes along with 256 GB SSD and 1 terabyte hard drive and it also like comes with 8 GB RAM। तो लाइक ये भी एक gaming laptop है, पूरी कीबोर्ड इसकी RGB के साथ आती है। आपको मैंने अभी जैसे दिखाया था Asus का ROG series का, वैसे ही Asus का टफ सीरीज का gaming laptop है। ये भी मतलब सिमिलर ही है दिखने में, बट हाँ उससे अगर कंपेयर करेंगे तो काफ़ी अच्छा है, 10 जनरेशन का लैपटॉप है।
ओके
तो अगर इसकी मैं प्राइसिंग की बात करूँ तो ये आपको 66,500 ऑल इंक्लूसिव आपको ये मिल जाएगा हमारे स्टोर पे, प्रॉपर बॉक्स पैक रहेगा। तो ये रहा पहला लैपटॉप। इसका अगर मैं बॉक्स दिखाऊं आपको तो अभी तो हमारे पास सब डमी पीसेस पड़े हुए हैं, इसके बॉक्सेस ये हैं, Asus TUF gaming series देखिए लिखा हुआ है। तो ये रहा आपका पहला लैपटॉप। तो अभी सेकंड लैपटॉप जो हमारे पास है वो सेकंड लैपटॉप अभी गेमिंग नहीं बोल सकते इसको, बट हाँ एक प्रोफेशनल वे में ये लैपटॉप आप यूज़ कर सकते हो, कहीं आपको ट्रेवल करना हो ले जाके। तो ये जो प्रोसेसर इसकी स्पीड आती है, ये इंटेल का कोर i7 11 generation का ये प्रोसेसर रहता है and it comes along with Iris graphic card. तो इसमें जो SSD रहती है 512 GB SSD रहती है, doesn't comes along with hard drive, केवल इसमें 512 GB SSD रहेगी, 8 GB की रैम रहेगी। और इस लैपटॉप की जो प्राइसिंग है वो है 71,500। ये मतलब एक बहुत ही ZenBook, Asus की ZenBook बहुत ही प्यारी सीरीज़ है, उस सीरीज़ का ये लैपटॉप है।
प्राइसिंग भी इसलिए थोड़ी हाई है, बट हाँ वर्थ it है। If you want to use it professionally worth it है तो मेरे हिसाब से। अभी जो मैं थर्ड लैपटॉप के बारे में अभी आपसे बात करूंगा वो थर्ड लैपटॉप है MSI का ही। उसका मेरे पास डमी तो नहीं है but I have a box pack laptop. तो ये MSI का लैपटॉप है, Intel Core i5 10 generation का लैपटॉप है, 256 GB SSD है, 1 TB hard drive है, 8 GB की ये रैम है। गेमिंग लैपटॉप बोल सकते हैं इसको। 1650 ग्राफिक कार्ड डेडिकेटेड इसमें आता है 4 GB का। तो अगर इसकी प्राइसिंग की मैं बात करूँ, ये आपको मिल जाएगा 64,500 रुपीज़ में ऑल इंक्लूसिव बॉक्स पैक हमारे स्टोर पे।
तो अमन भाई, अभी हम लोग ने बेसिक लैपटॉप्स तो देख लिए, बेसिक गेमिंग लैपटॉप्स देख लिए, पर अभी आते जरा बीस्ट के ऊपर, प्रेडेटर सीरीज़ के ऊपर। इस आगे प्रेडेटर सीरीज़ के ऊपर अभी आते हैं। आपके पास जो डमी पीसेस तो है और जो अभी लेटेस्ट है 3060 के ग्राफिक कार्ड वाले वो भी अवेलेबल है।
मेरे पास सारे ग्राफिक कार्ड के साथ लैपटॉप्स मेरे अवेलेबल है, 3060 के साथ, 1660, 1650, like everything what do you want. अभी जो हम लोगों के पास राइट now एक डमी पीसेस में जो है ना, वो तो 7 जनरेशन है। एक्चुअली कैसा रहता है, किसी को लैपटॉप अगर गेमिंग चाहिए, अगर उसका बजट ज़्यादा नहीं है, एक प्रोफेशनल गेमिंग लैपटॉप चाहिए, तो उसके लिए 7 जनरेशन ओल्ड है, बट इसमें अपडेटेड सीरीज भी आपको मिल जाएंगी। मैं आपको डमी दिखा देता हूँ। तो पहला जो हम लोग पास अभी प्रेडेटर लैपटॉप अवेलेबल है वो है i5 में 7 जनरेशन में। ये कैसा है, ओल्ड सीरीज का लैपटॉप है बट बजट वाइज है। अगर आप प्रोफेशनल गेमिंग करना चाहते हो तो ये मतलब 7 जनरेशन के हिसाब से ये एक बहुत ही उस टाइम का बीस्ट लैपटॉप है, सबसे हाई एंड का लैपटॉप है ये। तो ये ग्राफिक कार्ड आता है इसमें 1050 Ti के साथ ये ग्राफिक कार्ड आता है। और अगर इसकी मैं प्राइसिंग की बात करूँ तो 55,000 रुपीज़, जस्ट 55,000 rupees.
Okay
बहुत ही अच्छा लैपटॉप है, डिसेंट लैपटॉप है। अगर आपका बजट ज़्यादा नहीं है, आप प्रोफेशनली गेमर्स की तरह आप गेम खेलना चाहते हो तो ये लैपटॉप अच्छा रहेगा, आप परचेज कर सकते हो।
okay
तो ये लैपटॉप एक हो गया प्रेडेटर। अभी मैं जो दूसरे लैपटॉप के पास आने वाला हूँ वो बहुत ही अलग हटके लैपटॉप है सारे लैपटॉप से। ये देख सकते हो आप, ये i7 laptop है, ये भी 7 जनरेशन ही है, लेकिन इसमें कैसा है, LCD panel dual screen देते हैं। ये जो आप पैनल देख रहे हो ना, इसका जो टच पैड होता है ये इस ग्लास पैनल पे ही टच पैड है। और यहाँ पे इसके हीट वेंटिलेशन के लिए जो फैंस दिए हैं वो भी ट्रांसपेरेंट दिए हैं। मतलब ये लैपटॉप जब चालू होता है तो बहुत ही अच्छा, मतलब गेमर्स एक फील आती है, गेमिंग फील आती है कि हाँ कुछ हाथ में है।
okay.
तो मैं इसको आपको चालू करके भी दिखा देता हूँ। ये देख सकते हो आप, चालू हो रहा है लैपटॉप। ये कोर i7 7 generation का लैपटॉप है, 8 GB RAM के साथ है। ये 1050 Ti graphic card के साथ आता है एंड 1 TB hard drive है इसमें, और 256 GB SSD भी इंक्लूडेड है। और इस लैपटॉप की अगर मैं प्राइसिंग की बात करूँ तो ये लैपटॉप आपको 62,500 रुपीज़ में मिल जाएगा, all inclusive core i5 processor में। If you want in i7 series, like i7 series में अगर आपको चाहिए 10th generation में या 11th generation में, तो आपको 10th generation 11th generation 90,000 to 95,000 के बीच में आ जाएगा। ये पूरा इस सेम लुक्स में, थोड़ा सा डिफरेंस रहेगा सीरीज का, बट ऑलमोस्ट लुक सेम रहेगा आपको, विथ टच LCD panel के साथ।
ओके,
ये देख सकते हो आप, इसका कर्सर जो है ये पैनल पे ही लाइक इंस्टॉल्ड है, तो एक अलग ही फील देता है लैपटॉप यूज़ करने के, तो ऐसा है।
बराबर।
तो अगर मैं बात करूँ प्रेडेटर सीरीज में ही 3060 ग्राफिक कार्ड के साथ, तो उसका लुक्स तो अभी मेरे पास नहीं है, बट अभी ये लैपटॉप मैं आपको दिखा दिया सिमिलर लुक्स के साथ आता है, थोड़े डिफरेंस रहते हैं सीरीज में। वो आता है 3060 Ti graphic card के साथ आता है, 3060 नॉन TI के साथ आता है, with 8 GB RAM, 512 GB SSD, 1 TB hard drive, core i5 और कोर i7 दो वेरिएंट्स में आपको ये मिलेगा। अगर कोर i5 variants में आपको चाहिए 3060 Ti के साथ, वो आपको मिल जाएगा 85,500 में। i7 के साथ आपको चाहिए 3060 Ti में, वो आपको मिल जाएगा 1,20,000 रुपीज़ में। तो ये दोनों लैपटॉप आपको अगर चाहिए तो अवेलेबल हो जाएंगे ऑल इंक्लूसिव हमारे स्टोर पे। अभी आपने लैपटॉप सारे देख लिए, तो अभी आते हैं लेनोवो में लीजन सीरीज लैपटॉप्स में। तो लीजन सीरीज लैपटॉप में आपको i5 में भी मिल जाएगा, i7 में भी मिल जाएगा। ये अभी जो है 9 जनरेशन का लैपटॉप है लीजन सीरीज का। तो ये आपको अगर प्राइसिंग में आपको 9 जनरेशन की बताऊँ, इसकी कॉन्फ़िगरेशन मैं आपको बता देता हूँ पहले। Intel core i5 9 generation का लैपटॉप है। It comes along with 120 GB SSD, 1 terabyte hard drive and graphic card 1650। तो अगर इसकी मैं प्राइसिंग की बात करूँ, ये आपको मिल जाएगा 60,500 रुपीज़ में ऑल इंक्लूसिव। अगर इसी में आपको i7 में जाना है, सेम कॉन्फ़िगरेशन रहता है i7 processor में, वो आता है 9 जनरेशन में। अगर वो आपको चाहिए वो आपको 71,500 में मिल जाएगा। अगर लीजन सीरीज में ही आप 11 जनरेशन या 10 जनरेशन में ही जाओगे तो आपको सारे लैपटॉप्स 85,000 95,000 प्लस में आएंगे।
ओके, तो अमन भाई ये हो गए लीजन सीरीज़ के लैपटॉप्स।
तो ये आपका लीजन सीरीज हो गया।
अभी आते हैं ज़रा महंगे लैपटॉप्स Asus Pro Duo के ऊपर, जो हमें डुअल स्क्रीन का लैपटॉप रहता है, जो मेनली ज़्यादातर लोग लेते नहीं है, जो भी डिज़ाइनर्स लोग रहते हैं वो ही लोग ये लैपटॉप प्रेफर करते हैं। तो इसके बारे में हमें ज़रा बताइए।
अभी अगर मैं इस Asus के लैपटॉप की ZenBook series की स्पेसिफिकेशन बताऊं तो ये आता है Intel के कोर i5 series में 10th generation का ये आता है प्रोसेसर। और इसकी जो हार्ड ड्राइव रहती है, सॉरी हार्ड ड्राइव नहीं, इसमें SSD आती है, 512 GB की SSD आती है एंड 8 GB की इसमें RAM रहेगी और 2 GB का इंटीग्रेटेड Intel के तरफ से ही आपको ग्राफिक्स मिलेगा। ये डुअल स्क्रीन आता है, आप देख सकते हो, इसमें इधर भी स्क्रीन आपकी चल रही है और आपकी इधर भी, ये डुअल है। ये कैसा रहता है, ये डिजाइनिंग के काम आता है। डिजाइनर्स जो रहते हैं वो ये लैपटॉप प्रेफर करते हैं क्योंकि उन लोगों को लाइक आसानी होती है डिजाइन करने में। तो अगर मैं इस लैपटॉप की प्राइसिंग की बात करूं तो ये स्टार्टिंग वेरिएंट i5 है। i5 में 10 जनरेशन में आपको 1,20,000 1,25,000 में आपको अवेलेबल हो जाएगा। इसमें i7 series भी आती है। i7 series आप जाएंगे तो 1,50,000 प्लस में आपको आएगा लैपटॉप।
बट ये लैपटॉप ऑल the way बहुत अच्छा है, डुअल स्क्रीन है, लेटेस्ट इनोवेशन है।
तो गाइस ये था पूरा वीडियो लैपटॉप्स के बारे में। मैंने सारे गेमिंग लैपटॉप सब कुछ कवर कर दिया है इन्फिनिटी गैजेट में। तो अमन भाई मुझे ये बताओ कि इन्फिनिटी गैजेट्स और क्या क्या में डील करता है लैपटॉप के अलावा?
Infinity Gadgets gaming laptop, gaming desktop prefer करता है। गेम मतलब गेमिंग सीरीज के आपको जो भी गैजेट्स लगेंगे like PS4, gaming laptop, graphic cards and gaming accessories, हम लोग हर चीज़ में डील करते हैं। बिजनेस सीरीज आपको लैपटॉप चाहिए, फॉर होम पर्पज लैपटॉप चाहिए, वो भी हम लोग कवर करते हैं। All we will deal in like related all product with IT। आपको अगर लैपटॉप चाहिए तो हम लोग के पास बजाज फाइनेंस भी अवेलेबल है। If you want in finance, like finance पे भी आपको लैपटॉप हम लोग अलॉट करा सकते हैं। आप एक बार विजिट करिए, आपको लाइक अच्छा आपको सपोर्ट करेंगे हम लोग इन फ्यूचर में हमेशा।
ओके, और एक मुझे पूछना था टिपिकल इंडियन जैसा, अगर ये लैपटॉप्स हम लोग बाय करते हैं आपके शॉप से तो कितना डिस्काउंट हो सकता है?
Sir we are Indians, I know कि डिस्काउंट मांगते ही है। अब मैं भी पर्सनली कहीं पे जाता हूँ तो डिस्काउंट मांगता हूँ, तो अगर आपको डिस्काउंट चाहिए ना तो ऑब्वियसली आपको डिस्काउंटेड प्राइस में ही मैं आपको करा के दूंगा, बार्गेन आप लोग करोगे ही ऑल।
बराबर है। <laughs> और स्टूडेंट्स के लिए क्या डिस्काउंट है?
हाँ, स्टूडेंट्स और गवर्नमेंट एम्प्लॉयज के लिए एक ऑफर है। आपको अगर आपके पास आईडी है, स्टूडेंट आईडी, जो you can get up to 15 to 20% discount on every purchase of laptop and desktop.
okay
वैसा।
Okay, तो गाइज ये था पूरा वीडियो इन्फिनिटी गैजेट्स का, और मैं इनके बाकी सारे कंपोनेंट्स भी कवर करने वाला हूँ। तो ये था बेसिकली गेमिंग लैपटॉप्स के बारे में। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा रहेगा। आप मुझे बहुत टाइम से बोल रहे थे कि गेमिंग लैपटॉप्स के ऊपर एक वीडियो लाओ, तो ये था ये पूरा वीडियो। I hope कोई वीडियो अच्छा लगा रहेगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and all your wishes come true guys, bye bye.